अगर आपको मेरी वीडियो पसाद आए तो सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा अगर आपको मेरी वीडियो पसाद आए तो सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा अगर आपको मेरी वीडियो पसाद आए तो सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा तो इस voice को अभी हम edit करने वाले हैं आपने क्या करना है Lexia's Audio Editor App को download कर लेना है जो के आपको Play Store पे simply available रहेगा download करने के बाद simply open कर लें और इससे आप अपनी voice को record कर लें और वहाँ पे जाने के बाद आप Amplifier पे जाके क्लिक करें अभी आपके सामने इस तरह से lines शो होंगी अगर आप right side से lines को up करेंगे तो आपका ज्युहाँ आवाज वो clear होती चली जाएगी और अगर आप left side से graph को up करेंगे तो आपकी बेस बढ़ती चली जाएगी आपने क्या करना है जएदा छेड़ना नहीं है आपने simply थोड़ी बहुत adjustment करके जिस तरह की voice आपको पसंद है आपने apply कर देनी है और यहाँ से भी save कर लेनी है इसके बाद again आप जाएंगे जी effects में जाएंगे effects में जाने के बाद सबसे last पे तकरीबन आपको मिलेगा stereo and mono convert stereo and mono पे आप क्लिक करेंगे और वहाँ पी आपको settings apply कर देनी है यह settings apply करने के बाद आपने का करना है आपने दुबारा effects में जाना है और वहाँ पे जाके normalize के option पे क्लिक कर देना है जिससे आपकी जो voice है normal हो जाएगी और voice editing का किसी को पता नहीं चलेगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो subscribe लाजमी कीजिएगा so this is the simple way to edit your voice just like a professional by using mobile